हलो फ्रेंड्स वेलकम बैक माई चैनल को एक नॉलज आज के इस वीडियो में हम आप लों को बताएंगे कि आगरा में कौन सा गौवर्मेंट कॉलेज है उसकी फीसिस टचर क्या है उसमें कितने सीटें हैं और आल इंडिया और स्टेट वाइज उस कॉलेज के अफिलेटेड है और इस कॉलेज में टोटल 150 सीटे हैं इस कॉलेज में MBBS एंडमीशन जो होते हैं आल इंडिया काउंसलिंग के थ्रू और स्टेट वाइज काउंसलिंग के थ्रू इसमें बच्चे एंडमीशन लेते हैं फीस स्टेचर की बात के तो 36,000 पर यार इस कॉलेज की फीस है गौर्मेंट कॉलेज है गौर्मेंट कॉलेज की फीस बहुत कम होती है UP की रैंकिंग में छटे नंबर का कॉलेज है अब हम चानते हैं आल इंडिया काउंसलिंग के थ्रू 2,021 के जो एकस्पेक्टेड कटाफ होगी वो कितनी होगी तो बात कर रहे हैं च्छिस सो पांसे लेकर के 610 होगी आपकी जनरल कटेगरी की OBC की होगी 615 के बीच और EC की आईगी 490 से लेकर के 495 की बीच और EC की जो होगी हो 480 से लेकर के 485 के बीच जानते स्टेट वाइज इसकी कटाफ क्या होगी तो जनरल कटेगरी की जानी चाहिए 580 से 590 की बीच OBC की रहेगी 580 से 585 के बीच SC की होगी 460 से लेकर के 465 के बीच and ST की होगी 325 से लेकर के 330 के बीच फ्रेंटस इस बीडियो मैंने आल इंडिया और स्टेट वाइज कटाफ 2021 के बारे में बताया आपको लेकिन अगर आप 600 प्लस पे हैं और जनरल कटेगरी के हैं और EWS के बारे में मैंने इस बीडियो में नहीं बताया क्योंकि जनरल कटेगरी और OBC के बीच की जो रैंकिंग होती है वो EWS की होती है ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है अगर आप UP के हैं और UP में आप कोई गॉवर्मेंट कॉलेज चाहते हैं तो ये भी कॉलेज बेस्ट है आपको हमारी ये वीडियो अगर इंफर्मेटिव लगती है तो प्लीज इसे लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें थैंक्स फार वाचिंग मैं वीडियो वेस्ट अफ लग